हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बीस वैसे प्रश्नों को शामिल किया हूं जो अक्सर एस एस सी के एग्जाम में सिंधु घाटी सभ्यता से पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों को मैं इसलिए लिया हूं क्योंकि ये हर साल रिपीटेड भी होते हैं और आपके आने वाले एग्जाम के लिए मददगार साबित भी हो सकते हैं। तो चलिए आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। आज के इस सेशन का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए पूर्व आर्य काल, बी उत्तर वैदिक काल, सी मौर्य काल, डी कुषाण काल। अगर आपको इसका आंसर पता है दोस्तों तो आप पेन पेपर ले लीजिए और टिक लगाते जाइएगा। लास्ट में देखिएगा आप कितने आंसर को सही कर पाएँ। अगर आप कुछ गलत करते हो तो सिंधु घाटी सभ्यता को आपको फिर से रिवीजन करने की ज़रूरत है। चलिए शुरुआत करते हैं इसका आंसर का। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों पूर्व आर्यकाल। मूर्ति पूजा का आरंभ पूर्व आर्यकाल से माना जाता है। इस काल में नाग, यक्ष, इंद्र आदि की पूजा की जाती थी। वेद काल में ना तो मंदिर और ना ही मूर्ति, क्योंकि इसका इतिहास में कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। उत्तर वैदिक काल में भी मूर्ति पूजा का कोई स्पष्ट उल्लेख नहीं मिलता है। मौर्य काल में बौद्ध धर्म का प्रसार हुआ, जिसने मूर्ति पूजा को प्रोत्साहन दिया था। कुषाण काल में भी बौद्ध धर्म का प्रसार जारी रहा। इस प्रकार उत्तर वैदिक काल से पहले मूर्ति पूजा का आरंभ हुआ था, इसलिए इसका सही उत्तर होगा पूर्व आर्य काल। क्वेश्चन नंबर टू, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग किस देवता की पूजा करते थे? Option A Vishnu, B Brahma, C Indra, D Pashupati. इसका सही उत्तर होगा दोस्तों डी पशुपति। सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति महादेव की पूजा करते थे। पशुपति महादेव को एक प्रमुख देवता माना जाता था और उन्हें सभी प्राणियों का स्वामी माना जाता था। क्वेश्चन नंबर थ्री, सिन्धु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर यानी बंदरगाह वाला नगर कौन सा था? A Kalibangan, B Lothal, C Ropar, D Mohenjodaro. ये क्वेश्चन अक्सर एस एस सी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये आपका C H S L और एम टी एस में देखे गए हैं, सी जी एल में कभी कभार पूछा जाता है। इसका सही उत्तर होगा लोथल। सिन्धु घाटी सभ्यता का एकमात्र बंदरगाह वाला शहर यह था। यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित है। सिन्धु घाटी सभ्यता को पोर्ट सिटी के भी नाम से जाना जाता है। पोर्ट का मतलब बंदरगाह होता है। क्वेश्चन नंबर फोर, चन्हूदड़ो के उत्खनन का निर्देशन करने वाले पहले व्यक्ति का नाम बताइए, यानी किनके डायरेक्शन में चन्हूदड़ो का उत्खनन किया गया था। Option A N Gopal Majumdar, option B Ernest John Henry Mackay, option C Sir John Marshall, option D Sir Aurel Stein. इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अर्नेस्ट जॉन हेनरी मैके। चन्हूदड़ो के उत्खनन का निर्देशन सबसे पहले गोपाल मजुमदार ने किया था। इसके बाद उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस में अमेरिकी School of Indic and Iranian तथा Museum of Fine Arts Boston के दल ने अर्नेस्ट जॉन हेनरी मैके के नेतृत्व में चन्हूदड़ो की खुदाई की और उन्होंने पाया कि चन्हूदड़ो वहाँ पर है। उसके बाद उन्होंने पाया कि चन्हूदड़ो के कुछ अवशेष वहाँ पर हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव, दधेरी एक प्रवर्ती हड़प्पीय पुरास्थल है, कहाँ का? ए जम्मू का, बी पंजाब का, सी हरियाणा का, डी उत्तर प्रदेश का। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों पंजाब का। दधेड़ी एक प्रवर्ती हड़प्पीय पुरास्थल है जो पंजाब के रोपड़ जिले में स्थित है। यहाँ की खुदाई से प्राप्त हुआ अवशेषों से पता चलता है कि यह शहर हड़प्पा सभ्यता के पतन के बाद विकसित हुआ था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल नहीं है? आपको बताना है कालीबंगन, रोपड़, पाटलिपुत्र और लोथल में कौन सा एक है। तो यहाँ सिंपली देखा जा सकता है कि पाटलिपुत्र ही होगा। ये सब उत्तर पश्चिम में मौजूद हैं जबकि पाटलिपुत्र पूर्व में मौजूद हैं। इसका सही उत्तर होगा पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य की राजधानी भी थी जो सिंधु घाटी सभ्यता के बाद का काल का था। क्वेश्चन नंबर सेवन, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वो हैं ए राखलदास बनर्जी तथा दयाराम साहनी, बी जॉन मार्शल तथा ईश्वरी प्रसाद, सी आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव तथा रंगनाथ राव, डी माधव स्वरूप वत्स वी वी राव। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आर डी बनर्जी तथा दयाराम साहनी। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज का श्रेय भारतीय पुरातत्वविद राखलदास बनर्जी को जाता है। बाद में दयाराम साहनी ने राखलदास बनर्जी के अनुसंधान को आगे बढ़ाया और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की। क्वेश्चन नंबर एट, मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए भारत के गुजरात राज्य में, ऑप्शन बी भारत के पंजाब राज्य में, ऑप्शन सी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, ऑप्शन डी अफगानिस्तान में। बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों सी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। मोहनजोदाड़ो एक प्राचीन शहर है जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण केंद्र भी था। यह शहर सिंधु नदी के किनारे पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सर्वप्रथम मानव ने निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग किया? ए सोना, बी चांदी, सी तांबा, डी लोहा। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों तांबा। तांबा सबसे पहले उपयोग की जाने वाली धातुओं में से एक थी। यह प्राचीन काल में हथियारों, औजारों और गहनों के निर्माण में उपयोग किया जाता था। सोना और चांदी बाद में उपयोग में आए। लोहा एक बाद की धातु है जिसका उपयोग लगभग चार हजार ईसा पूर्व से किया गया था। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल घग्गर और उसके सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? A Alamgirpur, B Lothal, C Mohenjodaro, D Banawali. इसका सही उत्तर होगा लोथल। घग्गर और उसकी सहायक नदियां की घाटी भारत और पाकिस्तान में फैली हुई है। लोथल एक प्राचीन शहर है जो इस घाटी में स्थित है। यह शहर गुजरात राज्य में स्थित है, इसलिए सही उत्तर होगा लोथल। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से किस स्थान से सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुए थे? A Harappa, B Mohenjodaro, C Lothal, D Chanhudaro.
इसका सही उत्तर होगा दोस्तों मोहनजोदाड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध वृषभ मुद्रा मोहनजोदाड़ो स्थल से प्राप्त हुई थी। ये मुहर लगभग बाईस सौ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व की मानी जाती है। यह मुहर एक गोबर के बर्तन पर लगी हुई थी। मुहर में एक विशालकाय बैल का चित्र उकेरा गया है। बैल के सींगों के बीच एक चक्र है। बैल की पीठ पर एक यक्षी का चित्र उकेरा गया है। यक्षी के हाथों में एक कलश और एक कमल का फूल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हड़प्पा का स्थल किस नदी के तट पर अवस्थित है? A Saraswati, B Sindhu, C Ravi, D Beas. इसका सही उत्तर होगा दोस्तों सी रावी। हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख स्थल था। सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में फैला हुआ था। सिंधु नदी इस क्षेत्र के सबसे महत्वपूर्ण नदी थी। हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। पंजाब प्रांत में सिंधु नदी की सहायक नदी रावी बहती है, इसलिए हड़प्पा का स्थल रावी नदी के तट पर अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सिंधु सभ्यता के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा एक जल प्रबंधन के लिए जाना जाता है? A Lothal, B Harappa, C Mohenjodaro, D Dholavira. इसका सही आंसर होगा दोस्तों धौलावीरा। धौलावीरा सिंधु सभ्यता का एक प्राचीन शहर था जो गुजरात राज्य में स्थित है। इस शहर का एक परिष्कृत जल संरक्षण प्रणाली था। धौलावीरा सिंधु सभ्यता का एक प्राचीन शहर है जो गुजरात राज्य में स्थित है। इस शहर में एक परिष्कृत जल संरक्षण प्रणाली थी जिसमें बांध, जलाशय और नालियां शामिल थे। इस प्रणाली का उपयोग शहर के निवासियों को पानी पीने के लिए, सिंचाई के लिए और अन्य उद्देश्यों के लिए पूरा किया जाता था। तो इसलिए इसका सही आंसर होगा धौलावीरा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा एक हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थल कोटदीजी के समीप स्थित है? A Harappa, B Lothal, C Mohenjodaro, D Kalibangan. इसका सही आंसर होगा दोस्तों मोहनजोदाड़ो। कोटदीजी एक हड़प्पा सभ्यता का शहर है जो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। यह शहर सिंधु नदी के किनारे स्थित है। कोटदीजी से लगभग सौ किलोमीटर की दूरी पर मोहनजोदाड़ो शहर स्थित है, इसलिए इसका सही आंसर होगा मोहनजोदाड़ो, क्योंकि यह सौ किलोमीटर दूरी पर ही स्थित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति में मिली मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ था? ए गाय, बी हाथी, सी गेंडा, डी बाघ। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ए गाय। हड़प्पा संस्कृति में मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में अक्सर पशुओं का चित्रण पाया जाता है, जिसमें से भेड़, बकरी, सुअर, हिरण, मछली इत्यादि शामिल हैं। हालांकि गाय को छोड़कर अन्य सभी पशुओं का हड़प्पा संस्कृति में निरूपण हुआ है, तो इसका सही आंसर होगा गाय। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के विशाल स्नानागार यानी डी ग्रेट बाथ का अवशेष कहाँ मिला था? A Lothal, B Harappa, C Chanhudaro, D Mohenjodaro.
इसका सही उत्तर होगा डी मोहनजोदाड़ो। ये क्वेश्चन अक्सर रिपीटेड है, इसलिए आप इसको वी वी आई के कैटेगरी में रख सकते हैं। Very very important. प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के विशाल स्नानागार यानी the great bath का अवशेष पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित मोहनजोदाड़ो शहर में मिला था। यह स्नानागार लगभग पचपन मीटर लंबा और तैंतीस मीटर चौड़ा था। इसे प्राचीन विश्व का आरंभिक सार्वजनिक जल टंकी भी कहा जाता है। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सिन्धु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? अक्सर ये क्वेश्चन एम टी एस और सी एच एस एल में पूछा गया है। A Brahmi, B Kharosthi, C Tamil, D अज्ञात। इसका सही आंसर होगा दोस्तों डी अज्ञात। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अभी तक पूरी तरह से समझ में नहीं आई है। इस लिपि में लगभग तीन सौ नब्बे से अधिक प्रतीक मिले हैं, जिनमें से प्रत्येक का अर्थ स्पष्ट नहीं है। कुछ विद्वानों का मानना है कि यह लिपि एक अक्षर लिपि है, जबकि अन्य विद्वानों का मानना है कि यह एक चित्र लिपि है। तो इसलिए इसका सही आंसर होगा डी अज्ञात। क्वेश्चन नंबर एटीन, सिन्धु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियों की चौड़ाई और दिशा कैसी थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको वी वी आई मान सकते हो। इसका सही उत्तर होगा चौड़ी और सीधी। सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां चौड़ी और सीधी होती थी। ये गलियां पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण की ओर जाती हुई एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। समकोण मतलब ऐसे। इससे शहरों में यातायात और व्यापार सुगम हो जाता था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मोहनजोदाड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? ए विशाल स्नानागार, बी धान्यागार या अन्नागार, सी स्तंभ हॉल, डी दो मंजिला मकान। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों धान्यागार। मोहनजोदाड़ो में सबसे बड़ा भवन धान्यागार या तो फिर अन्नागार था। यह पैंतालीस पॉइंट सात एक मीटर लंबा और पंद्रह पॉइंट दो तीन मीटर चौड़ा था। यह एक ईंट की संरचना है जिसे विभिन्न आकारों और सत्ताईस कमरों में विभाजित किया गया है। यह भवन अनाज के भंडारण के लिए भी उपयोग किया जाता था। तो इसका सही आंसर होगा बी धान्यागार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हड़प्पा सभ्यता के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? ए हड़प्पा के निवासी कपास उगाते थे और प्रयोग में लाते थे। बी मानक हड़प्पा मुद्राएं मिट्टी की बनी थी। सी हड़प्पा के निवासी ना तो कांस्य के विषय में जानते थे और ना ही ताम्र यानी तांबा। डी हड़प्पा के निवासी ना तो कांस्य के विषय में जानते थे और ना ही तांबा के, लेकिन वे कपास उगाते थे और प्रयोग में लाते थे। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, हड़प्पा के निवासी कपास उगाते थे और प्रयोग में भी लाते थे। हड़प्पा के निवासी कपास उगाने में माहिर थे और यह एक सर्वमान्य तथ्य है। मानक हड़प्पा मुद्राएं मिट्टी की बनी थी, यह भी एक गलत तथ्य है। हड़प्पा के निवासी ना तो कांस्य के विषय में जानते थे और ना ही ताम्र के विषय में, यह भी एक गलत तथ्य है। हड़प्पा सभ्यता में कांस्य और तांबा का प्रयोग करना जानते थे। हड़प्पा के निवासी तांबा और कांसा का उपयोग करना जानते थे, इसलिए ऑप्शन सी और डी गलत होगा।
धन्यवाद दोस्तों। ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। S S C, M T S, C H S L और सी जी एल के लिए ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मैं आने वाले समय में भी प्राचीन इतिहास के और भी प्रश्नों को लाऊंगा और पूरा gk को मैं कवर करूंगा, इसलिए आप हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।